नमस्कार दोस्तो मैं हूँ सुभास और आप सभी का स्वागत करता हूँ एके ओनलाइन सपोर्ट यूटूब चैनल पर दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो मुबाइल फॉन वर्टीम के बारे में दोस्तो अगर आप एक वीवो मुबाइल फॉन यूज करते हैं तो कभी न कभी दोस्तो आप Google Play Store से अपने मुबाइल फॉन के लिए थीम एप्लिकेशन को इंस्टॉल किया होगा और आप अपने मुबाइल फॉन पर एप्लाई किया होगा लेकिन दोस्तो कभी कभी क्या होता है कि हम उस थीम एप्लिकेशन को अपने मुबाइल फॉन पर एप्लाई तो कर देते हैं लेकिन कुछ दिन यूज करने के बाद उसे हम अनिस्टॉल कर देते हैं क्योंकि हमारे फॉन पर वो थीम सही से वर्क नहीं करता है या फिर दोस्तो हमारा phone को hank होने लगता है या फिर हम उस theme को पसंद नहीं करते हैं तो फिर हम उसे uninstall कर देते हैं लेकिन दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके वीवो mobile phone पर ही एक वीवो की तरब से दिया हुआ theme application पर जाकर की आप वहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे theme को install कर सकते हैं और अपने phone पर apply कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आपसे एक request है अगर आप हमारे इस channel पर पहली बार आये हैं प्लीज चानल को subscribe कर लिजे और साथ में एक bell notification है उसे press करके all notification को on कर लिजे ताकि आने वाली हर useful वीडियो की notification आपको लगातार मिलती रहे तो दोस्तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं हमारा जो mobile phone है वीडियो का यह अभी simple theme पर है और यहाँ पर हम अभी एक theme apply करेंगे जो की बहुत ही अच्छा दिखेगा हमारा mobile phone का home page तो चलिए सबसे पहले हम उसे find करते हैं जो वीडियो की तरब से application दिया हुआ है आप देख सकते हैं एक theme का application है यह वीडियो की तरब से दिया गया है यहाँ पर अगर आप एक बड़ टैप करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार से interface आएगा यहाँ पर दोस्तो आपको बहुत सारे themes मिलेंगे तो आप किसी भी themes को आप यहाँ से install कर सकते हैं और आसानी से उसे अपने phone पर apply कर सकते हैं तो चलिए हम किसी भी एक यहाँ पर theme को लिलेंगे यहाँ पर दोस्तो आपको बहुत सारे themes मिलेंगे जो भी आपको अच्छा लगता है उसे आप यहाँ से डाउनलोड करके apply कर सकते हैं तो चलिए हम यहाँ पर कोई भी एक theme को यहां से हम install या फिर download कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं एक theme है इसे चलिए हम यहां से click कर लेते हैं जो कि आप देख सकते हैं L-O-V-E love यहां पर नीचे free लिखा हुआ है यहां पर हम click करेंगे जैसे हम यहां पर click करते हैं उसके बाद coaches प्रकार से interface आता है अगर हम इसे देखना चाहेंगे तो इस वाले option पर click करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं coaches प्रकार से आपका theme जो है दिखेगा तो अगर आप इसे download करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं download का बटन है उससे पहले आप यहाँ पर देख पाएंगे कि यह theme का size क्या है और यहाँ पर देख सकते हैं downloaders कितने हैं तो चलिए हम download वाले बटन पर click करेंगे और यह download होना start हो चुका है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है 100% हो चुका है और यहाँ पर apply का option आ गया apply वाले बटन पर हम click करेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं apply it successfully दोस्तो आप देख सकते हैं यह theme जो है हमारा apply हो चुका है और कुछ इस परकार से दीख रहा है तो दोस्तो कुछ इस परकार से आप बहुत ही आसान इसे अपने mobile phone पर ही theme के option पर जाकर के आप अपने phone के लिए theme को यहाँ से find करके आप download कर सकते हैं चलिए और एक हम दुसरा theme को यहाँ से try करते हैं तो बहुत सारे आपको themes मिलेंगे साथ में wallpapers भी है screen lock भी है साथ में यहाँ पर देख सकते है local का option है जो कि आपके original theme जो होते हैं आपके phone पर पहले से तो आप यहाँ पर देख पाएंगे तो बहुत सारे options आपको यहाँ पर मिल जा रहे हैं तो आप इसे एक बार अपने mobile phone पर try कर सकते हैं चलिए हम इसे भी apply करके देख लेते हैं तो आप देख सकते हैं यह भी apply हो गया है तो कुछ इस परकार से दोस्तों आप यहाँ से बहुत ही आसाने से theme को find कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ से आप कोई भी theme को apply कर सकते हैं इसमें आपके phone को hank नहीं करेगा क्योंकि यह भीवो की तरब से theme दिया गया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो एक like जरू कीजेगा मिलते हम किसी interesting वीडियो के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों आप अपना ख्याल रखेगा thanks for watching जैहिंद बंद मातरम